तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक rice light है और इस rice light के अंदर प्रॉब्लम क्या है फ्रेंड कि इसकी कोई भी एलईडी हमारी फुल रोशनी में काम नहीं कर रही है। ये देखिए, एक बार मैं आपको टेस्ट भी कराना चाहूँगा। तो ये देखिए मेरा मेन एक्सटेंशन बोर्ड है और यहाँ पे देखिए जैसे हम इसको सप्लाई देते हैं उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी कोई भी एलईडी हमारी फुल रोशनी में काम नहीं कर रही है। वहीं मेरे पास एक दूसरी rice light है, इसके अंदर देखिए ये हमारी बिल्कुल फुल रोशनी में काम कर रही है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हो दोनों की रोशनी में कितना ज़्यादा फर्क है। तो आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड मैं आपको यही चीज़ बताऊंगा कि भाई अगर आपके पास भी इस टाइप की कोई rice light है जिसके अंदर इस टाइप की लो लाइट की प्रॉब्लम है तो किस तरीके से आप अपनी rice light को रिपेयर कर सकते हो। वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना फ्रेंड, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हम क्या करेंगे, इस प्रॉब्लम को स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी वायरिंग वगैरह किस तरीके से कनेक्शन होते हैं सब कुछ बताऊंगा डिटेल से, तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना फ्रेंड। तो यहाँ पे हमें क्या करना है फ्रेंड, सबसे पहले जब भी आपके किसी भी rice light के अंदर इस टाइप की आपको प्रॉब्लम दिखाई दे तो सबसे पहले जो बॉक्स के अंदर डिब्बी लगी होती है, इसके अंदर जो हमारी ब्रिज रेक्टिफायर आईसी लगी होती है उसे हमें चेक करना है। तो उसको हम देखिए किस तरीके से चेक करेंगे, इसके अंदर क्या क्या चीजें चेक करनी होती है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस डिब्बी को खोलना है। तो खोलने के लिए आप कोई भी पेचकस या फिर कोई भी ओपनर ले सकते हो जिसकी मदद से बड़े आराम से खुल जाए। तो यहाँ पे देखिए बड़े आराम से हमने इस डिब्बी को खोल लिया। अब इस डिब्बी के अंदर देखिए होता क्या है, इसके अंदर हमारा बिल्कुल छोटा सा सर्किट होता है। ये देखिए मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल छोटा सा सर्किट है और इसके अंदर ये चार लेग की हमारी आईसी लगी होती है। तो ये जो आईसी होती है फ्रेंड, ये कोई और आईसी नहीं होती, ये हमारी एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी होती है जिसका काम क्या होता है कि ये एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि कई बार ये जो हमारी आईसी होती है ना फ्रेंड, ये खराब हो जाती है, जिसकी वजह से भी यहाँ पे डिम लाइट की प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस ब्रिज रेक्टिफायर आईसी को चेक करेंगे। तो देखिए इसको कैसे चेक किया जाता है। तो इस आईसी को चेक करने के लिए देखिए यहाँ पे हम मल्टीमीटर का यूज करेंगे और मल्टीमीटर को हम कहाँ पे सेट करेंगे, बजर मोड पे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा बजर मोड है, तो यहाँ पे हम मल्टीमीटर को इस तरीके से सेट करेंगे। इस तरीके से मैं मल्टीमीटर को रख रहा हूँ और उसके बाद देखिए हमें किस तरीके से चेक करना है। सबसे पहले हम दोनों प्रोब को टच करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बीप आ रही है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड, यहाँ पे इस साइड में तो हमारी एसी लाइन आ रही है, देखिए यहाँ पे एसी वाली वायर जुड़ी हुई है। तो यहाँ पे हमें चेक करना है। तो इसको देखिए इस तरीके से, इसके अंदर प्लस माइनस का कोई भी चक्कर नहीं है क्योंकि इसके अंदर हमारी एसी लाइन जाती है, तो एसी के अंदर प्लस माइनस नहीं होता, तो हम किसी भी प्रोब को किसी भी साइड में रख के चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हम यहाँ पे प्रोब को रखेंगे। आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देखिए हमें कोई भी रीडिंग वगैरह नहीं मिल रही है और ना ही कोई बीप आ रही है। अब हम क्या करेंगे, प्रोब को यहाँ पे बदल लेंगे।
ठीक है, अब फिर से हम प्रोब को रखेंगे, ये हम एसी साइड में चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम रखेंगे तो यहाँ पे भी हमें ना तो कोई बीप मिल रही है ना ही कोई रीडिंग आ रही है। तो इसका मतलब क्या है कि भाई ये जो एसी साइड वाली जो ट्रैक है ये बिल्कुल ओके है। अगर यहाँ पे आपको बीप मिले या फिर रीडिंग मिले तो आप समझ जाओ कि कोई ना कोई प्रॉब्लम हमारी इसके अंदर आईसी के अंदर आ गई है, तो आपको आईसी को रिप्लेस करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ तो हमने एसी साइड में चेक करा है, अब इस साइड में हम चेक करेंगे। अब इस साइड में क्या है फ्रेंड, इस साइड से जब हमने इसको एसी सप्लाई दी तो यहाँ पे हमें डीसी मिल रही है, तो इसके अंदर भी हमें प्रोब को बदल बदल के चेक करना है। तो देखते कि मैं एक प्रोब को यहाँ पे लगा रहा हूँ और दूसरे को मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड, अब मल्टीमीटर के अंदर हमें कुछ रीडिंग मिल रही है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रोब को पलटेंगे। इस तरीके से हम प्रोब को पलट लेंगे और पलट के हम दोबारा से चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम प्रोब को पलटेंगे तो यहाँ पे देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसके अंदर कोई भी वैल्यू नहीं आ रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड कि ये जो हमारे ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है ये बिल्कुल ओके है, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर इसके दोनों साइड आपको बीप मिलती या फिर रीडिंग मिलती तो आप समझ जाओ कि ये जो हमारे ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है ये खराब हो चुकी है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, हमें आगे देखना है, लेकिन आगे देखने से पहले आपको इसके कनेक्शन को समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले चलिए मैं आपको इसकी वायरिंग बता दूं कि किस तरीके से इसके अंदर वायरिंग की गई है, ताकि आपको वायरिंग करने में भी प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि काफी सारे भाइयों की जो इसकी वायर है ये यहाँ से टूट के निकल जाती है और फिर उनको कनेक्शन करने में प्रॉब्लम होती है। तो ये चीज भी आप अच्छे से समझ लो। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस पेज पे मैं आपको सारी जानकारी दूंगा इसके अंदर कनेक्शन वगैरह किस तरीके से होते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमारे पास rice light है इसके अंदर देखिए यहाँ से तो हमने इसको दो वायर दी, ठीक है, एसी की दो वायर होती है, और यहाँ से हमें तीन वायर दिखाई दे रही है इसके अंदर, ठीक है। यहाँ से हमने दो वायर जोड़ी है, यहाँ पे हमारी तीन वायर लाइट के अंदर से आ रही है। तो इसके अंदर क्या है फ्रेंड कि ये जो rice light होती है ना, किसी किसी के अंदर आपको चार वायर मिलेगी, किसी के अंदर तीन मिलेगी, किसी के अंदर दो मिलेगी। तो इसके अंदर होता क्या है, यहाँ पे के लिए मैं वायर को खोल के दिखा दूं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए सारी चीजें। तो यहाँ पे इस तरीके से एक वायर को मैंने यहाँ से हटा दिया और दूसरी को मैं यहाँ से हटा रहा हूँ। ये देखिए इस तरीके से आप अच्छे से समझ लो इस चीज को। यहाँ से मैंने हटा दिया। अब इसके अंदर देखिए तीन वायर है, तो इसके अंदर आपको क्या देखना है कि कितनी वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है। जैसे कि एक एलईडी यहाँ पे है तो इस वायर को हम यहाँ से इस तरीके से खोल लेंगे तो एक वायर हमारी यहाँ पे होगी, ठीक है। और उसके बाद देखिए हमें आगे की एलईडी को देखना है तो एक एलईडी हमारी यहाँ लगी है, तो इसकी वायर को भी आपको खोल के देख लेना है कि यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से वायर को खोल लिया है। तो इसके अंदर देखिए फ्रेंड, एक वायर तो ये होगी जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी है, और एक वायर यहाँ पे देखिए ये वाली होगी जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है। टोटल इसके अंदर कितनी वायर है, दो वायर है जिसके अंदर एलईडी लगी है, और एक वायर ऐसी है फ्रेंड जो कि शुरू वाली जो इसकी लास्ट वाली एलईडी है उसके साथ में ज्वाइंट हो गई है। तो यहाँ पे ये चीज आपको देख लेनी है। ये अपनी rice light के अंदर आपको देखना है, सभी के अंदर अलग अलग होती है। किसी किसी rice light के अंदर चार वायर के अंदर आपको एलईडी मिलेगी, एक वायर खाली होगी, किसी में तीन वायर के अंदर एलईडी होगी और किसी में दो वायर के अंदर एलईडी होगी। ये चीज आपको देख लेना है। तो अब देखिए इनकी वायरिंग कैसे होती है, काफी सारे लोगों को कंफ्यूजन होती है। तो यहाँ पे जैसे कि ये जो हमारी एलईडी होती है ना फ्रेंड, ये सारी आपस में सीरीज में जुड़ी होती है।
इस तरीके से देखिए सभी एलईडी हमारी सीरीज में जुड़ी होती है। तो यहाँ पे जो मेरी ड्राइंग है इतनी अच्छी नहीं है, फिर भी मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये वाली जो एलईडी है ये सीरीज में होती है, जैसे कि ये एक एलईडी होगी, इसके आगे फिर हमारी दूसरी इसी वायर के अंदर एलईडी मिलेगी, तो इस तरीके से सीरीज में होती है। तो ये तो होगी एक वायर के अंदर एलईडी। अब हमारी rice light के अंदर क्या है कि दो वायर के अंदर एलईडी लगी है, तो यहाँ पे हम दो वायर के अंदर बना लेंगे इस तरीके से। ये देखिए दो वायर के अंदर हमारी एलईडी ऐसे सीरीज में लगी हुई है, ठीक है, इस तरीके से लगी हुई है। और एक बार जो मैंने आपको बताया जिसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी, वो सिंपल इस तरीके से आती है। देखिए इस तरीके से आई, ऐसे लगी होती है। और ये लास्ट में क्या होता है, ये जो हमारी लास्ट वाली एलईडी होती है ना, उसके साथ ये तीनों वायर आपस में जुड़ी होती है, जो कि मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा अभी, ठीक है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ये जो हमारी ब्रिज रेक्टिफायर आईसी होती है, इसके अंदर हमारा कनेक्शन होता है। इसके अंदर देखिए ये हमारी एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी होगी, कुछ इस तरीके की हमारी ये आईसी है। अब यहाँ पे तो हम एसी सप्लाई देते हैं, तो एसी के अंदर तो कोई प्लस माइनस होता नहीं, तो यहाँ पे हमारे दो पॉइंट बनते हैं, ठीक है। एक पॉइंट ये हो गया, एक पॉइंट ये हो गया, तो एक हमारा माइनस का हो गया, एक हमारा प्लस का हो गया। तो यहाँ पे अब कैसे कनेक्शन करेंगे, अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि यहाँ पे वायर तो तीन है और पॉइंट हमारे दो है। तो यहाँ पे क्या होता है फ्रेंड, जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी होती है, बेशक चार वायर के अंदर एलईडी लगी हो या तीन वायर के अंदर एलईडी लगी हो या फिर दो वायर के अंदर एलईडी लगी हो, सभी वायर को आपको एक साथ जोड़ लेना है। जैसे कि यहाँ पे दो वायर के अंदर एलईडी लगी है तो दोनों वायर को हमने जोड़ लिया और इसको हम माइनस के साथ में इस तरीके से जोड़ देंगे, ठीक है। और उसके बाद ये जो सिंगल वायर है इसका पॉइंट हम प्लस के साथ में इस तरीके से कर देंगे। तो इस तरीके से ये जो हमारी rice light आती है ना मार्केट में, इनका कनेक्शन ऐसे ही होता है। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ये चीज आपने समझ ली। अब चलिए इसके अंदर देखते हैं कि ये जो लो लाइट की प्रॉब्लम आ रही है वो क्यों आती है ज्यादातर लाइट के अंदर। तो देखिए फ्रेंड, ये जो लाइटें होती है ना इस टाइप की, इनके अंदर क्या होता है कि ये जो वायर होती है ना, ये बहुत ही ज्यादा घटिया क्वालिटी की वायर होती हैं। तो इनमें क्या होता है कि जब हम एक दो दिवाली पार कर लेते हैं, जैसे इस दिवाली पे आपने लाइट लगाई, फिर अगली दिवाली पे आप लगाने की कोशिश करते हो, तो उनमें क्या होता है कि ये जो वायर है ना अकड़ जाती है कई बार। और अकड़ने के बाद जब हम इसे खोलते हैं, पूरा खोलते हैं, यूज करते हैं कई बार, तो इनकी वायर अंदर से ही एकदम कट जाती है या फिर कई बार जल जाती है, स्पार्किंग हो जाती है, या फिर कोई ना कोई एलईडी खराब हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पे प्रॉपर सभी एलईडी को करंट नहीं मिलता और जिसके कारण से ये एलईडी काम नहीं करती है। अब चलिए इसके अंदर मैं एक बार खोल के भी देख लेता हूँ। आपको भी ऐसा ही करना है, जब भी आपकी rice light के अंदर ऐसा कुछ दिखाई दे तो आपको सबसे पहले अपनी पूरी rice light को इस तरीके से खोल लेना है। देखिए इस तरीके से खोलेंगे और खोलने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से सभी एलईडी को देखिए इस तरीके से एलईडी को लेना है और इन वायर को आराम आराम से इस तरीके से खींच के देखना है। कई बार क्या होता है फ्रेंड कि ये जो अंदर की वायर होती है ना, इतनी घटिया होती है कि ये ऐसे ऊपर से बस खाली टिकी रहेंगी, ठीक है, और अंदर ये कनेक्ट नहीं होती। इस तरीके से आप निकालते हो ना तो फटाफट निकल जाती है, ऐसे करते ही निकल जाती है, ठीक है। तो सभी एलईडी को आपको इस तरीके से आराम आराम से खींच के देख लेना है कि भाई ये जुड़ी भी हुई है कि नहीं जुड़ी हुई, क्योंकि इनके ऊपर ये रैपर चढ़ा होता है प्लास्टिक का, तो हम भाई अंदर से तो देख नहीं सकते, तो इस तरीके से खींचने से आइडिया लग जाता है। और वायर को भी आपको अच्छे से देखते चलना है कि कोई वायर कहीं से जली हुई तो नहीं है, कटी हुई तो नहीं है। कई बार वायर अंदर से खींच भी जाती है, जैसे ईयरफोन के अंदर आपने देखा होगा कि आवाज़ ऐसे हिलाओ तो आवाज़ आ जाती है और फिर ऐसे वायर को हिलाओ तो आवाज़ चली जाती है, तो वो वाली भी प्रॉब्लम इस टाइप की आ जाती है। तो ये चीज़ आपको देख लेनी है। तो आपको अच्छे से सभी एलईडी को और वायर को अच्छे से देखना है। तो मैं क्या करता हूँ, पूरी rice light को अच्छे से देख लेता हूँ फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मैंने पूरी rice light को बिल्कुल अच्छे से चेक करा और अच्छे से चेक करने के बाद देखिए मुझे अपनी rice light के अंदर यहाँ पे प्रॉब्लम नजर आई। आप देख सकते हो फ्रेंड कि यहाँ पे क्या है कि दोनों वायर आपस में इस तरीके से जल के चिपक गई है और जिसकी वजह से यहाँ पे शॉर्टिंग हुई। और शॉर्टिंग वजह से क्या होता है फ्रेंड कि कई बार हल्की हल्की वायर हमारी टच रहती है, जिसकी वजह से यहाँ पे एलईडी को हल्का हल्का करंट मिलता रहता है और ये हल्की हल्की यहाँ पे लाइट जलती रहती है। तो यहाँ पे मुझे अपनी rice light के अंदर एक प्रॉब्लम नजर आ रही है। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे वायर आप देख सकते हो बुरे तरीके से जल चुके हैं, दोनों वायर आपस में चिपकी हुई है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन वायर को काट के फिर से जोड़ना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, इस तरीके से यहाँ से वायर को काट लेंगे। ये देखिए यहाँ से वायर को काटेंगे, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि इस टाइप की जो प्रॉब्लम आती है ना rice light के अंदर, वो ज़्यादातर इसी तरीके से आती है फ्रेंड कि कोई ना कोई हमारी एलईडी है या फिर कोई ना कोई वायर है जो शॉर्ट हो जाती है या वायर खिंच जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो हम तरीके से हम वायर को अच्छे से छील लेंगे और वायर को छीलने के बाद देखिए फ्रेंड, हम यहाँ पे दोनों वायर को अच्छे से इस तरीके से जोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक वायर को जोड़ दिया है, एक वायर ये भी है जिसके अंदर वायर जल गई है, तो इसको भी हमें काट के जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से इस वायर को हम काट के निकाल देंगे, ठीक है। और यहाँ पे वायर को हम फिर से छीलेंगे। और यहाँ पे वायर की जो क्वालिटी होती है इतनी घटिया होती है फ्रेंड, इनके अंदर की छीलते छीलते वायर कई बार टूट जाती है। तरीके से दोनों वायर को हम अच्छे से जोड़ देंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड अभी तो फिलहाल मुझे अपनी rice light के अंदर यही प्रॉब्लम नजर आई है। अब पता नहीं कि उसके बाद भी ये लाइट हमारी काम करेगी कि नहीं करेगी, क्योंकि इस टाइप की जो डिम लाइट वाली प्रॉब्लम होती है ना फ्रेंड, वो कई बार अंदर ही अंदर भी आ जाती है। ऊपर से आपको ना तो कोई एलईडी जली मिलेगी ना कोई वायर आपको जली मिलेगी, तो उसके अंदर तो चेक कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है। अगर आप उसे टेस्टर से भी चेक करोगे तो आपको पूरी लाइट के अंदर आपको करंट मिलेगा, बट आपकी एलईडी नहीं जलेगी। तो इस तरीके से अगर ये आपको ऐसा दिख जाए तो तो भाई अच्छी बात है, नहीं तो फिर आपको एक एक एलईडी को चेक करना पड़ेगा, तोड़ तोड़ के निकाल के आपको चेक करना पड़ेगा, तो वो तो बड़ा लंबा प्रोसीजर हो जाएगा। तो इससे अच्छी तो मार्केट से नहीं खरीद लेंगे। तो यहाँ पे चलिए मैंने वायर को एक बार जोड़ दिया टेम्परेली। अब यहाँ पे चलिए हम देखते हैं कि जो हमारी प्रॉब्लम है सोल्व हुई कि नहीं हुई। तो यहाँ पे अब हमें वायर को दोबारा से जोड़ना पड़ेगा। अब ये भी देख लो कि इसके अंदर अगर आपकी वायर निकल जाती है तो किस तरीके से जोड़ना है। जैसे कि मैंने आपको डायग्राम में बताया था उसी तरीके से सेम यहाँ पे वायर को आपको जोड़ना है। जैसे कि अभी मैंने आपको क्या बताया था कि आपको जिस वायर के अंदर एलईडी मिले उस वायर को एक साथ जोड़ लेना है। तो यहाँ पे जैसे कि इस वायर के अंदर हमारी एक एलईडी लगी है और एक वायर ये है जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है, ठीक है। तो इन दो वायर को हम क्या करेंगे, इस तरीके से आपस में जोड़ लेंगे।
ठीक है, इस तरीके से हमने आपस में जोड़ लिया और एक वायर हमारी ऐसी बचेगी जिसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी हुई है। यहाँ पे देखिए मैं आपको लास्ट वाली एलईडी बता रहा था, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी rice light की आखिरी एलईडी है और इसके अंदर आके हमारी तीनों वायर जुड़ी हुई है। और काफ़ी सारे भाइयों ने कमेंट करके ये भी पूछा था सर हमारी लास्ट वाली एलईडी की वायर टूट गई है, एलईडी निकल गई है, तो हम वायर कैसे कनेक्ट करें। तो यहाँ पे सिंपली कुछ भी नहीं करना, जितनी भी आपकी rice light के अंदर आखिरी में वायर है उन सभी को छील के आपस में ही आपको जोड़ देना है। ठीक है, इसके अंदर ये नहीं है कि इस वायर को इसके साथ जोड़ें या इसके साथ जोड़ें, जितनी भी वायर है आपकी rice light के अंदर, पांच वायर है, चार वायर है, तीन वायर है, सभी को छील के आपको एक साथ में जोड़ देना है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे भी ऐसे कनेक्शन होता है। ठीक है, ये चीज आपको देख लेनी है। अब चलिए यहाँ पे हम कनेक्ट कर लेते हैं इसके अंदर। तो मैंने आपको क्या बताया था कि इसके अंदर आपको देख लेना है प्लस माइनस, क्योंकि इसके अंदर प्लस माइनस दे रखा होता है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके अंदर देखिए यहाँ पे आपको प्लस का सिंबल दिखाई दे रहा होगा हल्का सा, ये प्लस का सिंबल है, ये माइनस का है। तो जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उसको हम माइनस वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे यहाँ पे, और जिसके अंदर एलईडी नहीं लगी उसको इस वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे। तो मैं क्या करता हूँ फ्रेंड, फटाफट यहाँ पे वायर को जोड़ लेता हूँ और ये वायर मेरे को दोबारा छील के लगानी पड़ेगी, वायर ही खत्म हो गई है। आप देख सकते हैं इसके अंदर वायर की क्वालिटी इतनी घटिया होती है, तो वही इसी वजह से ज़्यादातर ये प्रॉब्लम होती है। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे वायर को जोड़ा है। आप देख सकते हो जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उसको मैंने यहाँ पे माइनस वाले पॉइंट पे जोड़ा है और जिस वायर के अंदर एलईडी नहीं लगी उसको हमने प्लस वाले पॉइंट पे जोड़ा है। तो चलिए फ्रेंड, अब हम इसको सप्लाई देके दोबारा से टेस्ट करते हैं कि जो हमारी प्रॉब्लम अभी तक थी वो प्रॉब्लम सोल्व हुई कि नहीं हुई, या फिर अभी भी इसके अंदर कोई ना कोई वायर एलईडी खराब है, इस चीज़ को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम इसको सप्लाई देते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ, प्रैक्टिकली सब कुछ करके दिखा रहा हूँ फ्रेंड। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने इसको सप्लाई दी तो अब आप देख सकते हो कि हमारे सारे rice light बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही हैं, किसी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब फर्स्ट क्लास काम कर रही है फ्रेंड। और अभी तक इसके अंदर लो लाइट की प्रॉब्लम थी और वो भी किस वजह से थी कि जो इसकी वायर थी कहीं ना कहीं शॉर्ट हो गई थी और शॉर्ट होने की वजह से वहां पर सप्लाई प्रॉपर नहीं पहुंच पा रही थी। तो इस तरीके से फ्रेंड, अगर आपकी भी rice light के अंदर लो लाइट की प्रॉब्लम हो तो आप भी अपनी rice light की सभी एलईडी और वायर को अच्छे से चेक करके अपनी rice light को दोबारा से रिपेयर कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।